नमस्कार बच्चों, आज हम बात करेंगे आपके इंग्लिश सब्जेक्ट की और इंग्लिश सब्जेक्ट में हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं राइटिंग स्किल्स के एक बेहद important topic letter to the editor को। एज ए सब्जेक्ट अगर हम इंग्लिश को देखें या फिर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात की जाए तो इंग्लिश में आउट ऑफ आउट स्कोर करना हमेशा ट्रिकी रहता है। अगर आपको आउट ऑफ आउट स्कोर करना है इंग्लिश में तो आपको दो टॉपिक है जिनके ऊपर फोकस करना है। पहला आपकी ग्रामर। ग्रामर में आपके कंसेप्ट सिर्फ क्लियर नहीं होने चाहिए बल्कि स्ट्रॉन्ग होने चाहिए, क्योंकि यहाँ पर कई बार ऐसे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं जहाँ पर स्टूडेंट अटक जाता है या फिर लटक जाता है। दूसरा जो इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है वो होती है आपकी राइटिंग स्किल्स। अगर हम कोविड से पहले के पीरियड की बात करें तो उस वक्त राइटिंग स्किल्स में हम चाहे कितना ही अच्छा अपनी परफॉर्मेंस देते हैं, चाहे हम कितना ही अच्छा उस टॉपिक को कवर कर लें, तो भी कहीं ना कहीं लूपहोल्स रह जाते हैं जहां पर हमारे मार्क्स है वो कम हो जाते हैं। इस बार थोड़ा सा चेंज है पैटर्न। पहली बार ऐसा हो रहा है कि आपके राइटिंग स्किल्स के टॉपिक्स आपको मिलेंगे लेकिन उसमें आपको कुछ राइट नहीं करना है। इस बार जैसे आपका टॉपिक है Letter to the Editor, तो इसमें हमें राइट नहीं करना है कुछ भी, बल्कि इस पर बेस्ड MCQs पूछे जाएंगे जो इससे पहले कभी नहीं पूछे गए। यानी आपके लिए जो फॉर्मेट रहेगा बिल्कुल न्यू फॉर्मेट रहेगा और आपके लिए जो क्वेश्चंस रहेंगे वो अनएक्सपेक्टेड भी हो सकते हैं, क्योंकि गूगल पे अगर आप सर्च करोगे तो गूगल पे भी आपको लिमिटेड क्वेश्चंस मिलेंगे। अगर आप सैम्पल क्वेश्चन पेपर को देखोगे तो वहाँ पर भी आपको लिमिटेड क्वेश्चंस मिलेंगे, क्योंकि आपको कोई आइडिया नहीं है, एग्जैक्टली आइडिया नहीं है कि किस लेवल के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ पर हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं कि Letter to the Editor है उसका फॉर्मेट क्या रहेगा, क्योंकि फॉर्मेट को समझना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। उसी पर बेस्ड रहेंगे आपके मैक्सिमम क्वेश्चंस जो इस टॉपिक पर बेस्ड आपको मिलेंगे। दूसरा हम समझेंगे कि इस पर बेस्ड किस लेवल के क्वेश्चंस आएंगे, किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, यानी कि फॉर्मेट को हम डिस्कस करेंगे और डिस्कस करेंगे इसी टॉपिक पर बेस्ड Most Important MCQs को। तो शुरुआत करते हैं, लेट्स बिगिन। चलिए समझते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे आपके Letter to the Editor के फॉर्मेट की, कि आपका फॉर्मेट क्या होता है। ये जो Letter to the Editor या कोई भी लेटर लगा लीजिए, लेटर समझते हो ना आप, लेटर मतलब जो हम खत कह लीजिए, पत्र कह लीजिए, जो आपने कभी नहीं लिखे, आपके पेरेंट्स हैं उन्होंने भी नहीं लिखे होंगे। उससे पहले के अगर पीरियड की बात करें तो आमतौर पे लेटर लिखे जाते हैं। अब लेटर की हमें नीड नहीं, क्योंकि हमारे पास इंस्टाग्राम है, हमारे पास व्हाट्सअप है, हमारे पास ट्विटर है, हमारे पास टेलीग्राम है, तो हम बस मैसेजेस कर देते हैं और ज़्यादा अगर ऑफिशियली हमें नीड होती है तो हम ईमेल करते हैं। लेकिन अभी भी हमारे इंग्लिश की बात करें या हिंदी की बात करें तो उसमें एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है जिसके ऊपर हमें फोकस करना होता है। ये जो लेटर होते हैं ये लेटर टू टाइप्स के होते हैं। एक होता है आपका फॉर्मल लेटर और सेकंड होता है इनफॉर्मल लेटर। फॉर्मल लेटर होते हैं जो ऑफिशियल लेटर होते हैं। ऑफिशियल मतलब जो हम ऑफिशियल्स को लिखते हैं, जैसे आपने स्कूल प्रिंसिपल को लिख रहे हैं तो वो आपका ऑफिशियल लेटर है। अगर आप Letter to the Editor को एडिटर को लिख रहे हो तो वो आपका फॉर्मल लेटर है। अगर आप जॉब के लिए लिख रहे हो तो वो आपका फॉर्मल लेटर है। ओके, इनफॉर्मल लेटर जो आपके अपने फ्रेंड्स को, अपनों को लिखते हो, ओके, रिलेटिव्स को लिखते हो, वो आपके इनफॉर्मल लेटर होते हैं। तो यहाँ पर बात की जाए तो हम बात करेंगे आपके Letter to the Editor के। अब मैं इतनी कहानी क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि यहाँ से भी आपका एक क्वेश्चन निकल गया कि Letter to the Editor किस टाइप का लेटर है, ये आपका फॉर्मल लेटर है। ओके, कैसा लेटर है ये? आपका फॉर्मल लेटर होता है। अब इसी को बेस मान के हमें आगे बढ़ना है और बात करनी है कि इसका फॉर्मेट क्या रहेगा। तो इसका फॉर्मेट सबसे पहले मान लीजिए कि आपका पेज है जो आपको स्क्रीन के ऊपर विजिबल है, दिखाई दे रहा है, तो इसमें सबसे पहले सेंडर्स एड्रेस यहाँ पर लिखा जाता है। क्या लिखा जाएगा? सेंडर्स का एड्रेस, यानी कि जो भेजने वाला है उसका एड्रेस यहाँ पर आएगा। ठीक, तो यहाँ पर एड्रेस क्या होता है कि जनरली आपने कोविड से पहले पीरियड के अगर, अ, सैंपल क्वेश्चन पेपर को देखा तो उसमें एड्रेस जनरली आपको क्वेश्चन पेपर में मिलता था और उसको आपको मेंशन करना होता था। अब यहाँ इसी टॉपिक को हम साथ-साथ डिस्कस करते जाएंगे कि क्वेश्चन क्या बनेगा। यहाँ पे आपको एक स्टेटमेंट दी जाएगी, हो सकता है एक स्टेटमेंट दी जाए MCQ से पहले और उसके बाद MCQs रहे तो उसमें अगर एड्रेस दिया गया है, ठीक, एड्रेस दिया गया सेंडर्स का है, एड्रेस दिया गया रिसीवर्स का, तो आपसे पूछा जाए कि इसमें से सेंडर्स एड्रेस कौन सा है, ओके, एग्जैक्ट एड्रेस कौन सा है, तो आपको एग्जैक्टली उस स्टेटमेंट में से, उस हेडिंग में से पता होना चाहिए कि कौन सा है जो भेजने वाले का एड्रेस रहेगा। सेकंड जो क्वेश्चन बन सकता है कि सबसे पहले हम क्या राइट करते हैं, तो सबसे पहले हम सेंडर्स का एड्रेस राइट करते हैं। सेकंड, इसकी पोजीशन क्या रहती है, इससे रिलेटेड आपका क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सेंडर्स एड्रेस जो Letter to the Editor है उसमें कहाँ राइट किया जाता है, जो टॉप लेफ्ट कॉर्नर है, टॉप राइट कॉर्नर है, सेंटर है, या जो कह सकते हैं कि बॉटम में है, बॉटम राइट कॉर्नर है, बॉटम लेफ्ट कॉर्नर है, तो कौन से कहाँ पर हम राइट करते हैं, तो इस टाइप का क्वेश्चन बन सकता है। तो पहली चीज़ आपको हेडिंग में से जो स्टेटमेंट है उसमें से आपको एग्जैक्टली फाइंड आउट करना है कि क्या वहाँ पर सेंडर्स एड्रेस दिया गया है, ओके, वो आपको पता होना चाहिए। सेकेंड थिंग कि इसको हम कहाँ राइट करेंगे, लेफ्ट टॉप कॉर्नर में। कहाँ राइट करते हैं, लेफ्ट टॉप कॉर्नर में। तो आपका अगर क्वेश्चन आता है तो इस टाइप से हमें, अ, क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और हमें करेक्ट आंसर देने होंगे। क्लियर। अब एक और टाइप का क्वेश्चन भी यहाँ से बन सकता है कि अगर मान लीजिए कि आपको वहाँ पर एड्रेस नहीं दिया गया, सेंडर्स एड्रेस हेडिंग में नहीं दिया गया, तो हम यहाँ पर क्या राइट करेंगे, एग्जाम अगर होता है तो उसमें क्या राइट करेंगे, तो उसमें हम क्या राइट करेंगे, हम X Y Z examination hall write करते हैं, जो ऑफिशियल सैंपल दिए गए हैं CBSE के थ्रू, उसका जो फॉर्मेट है उसके according X Y Z examination hall. अब आपको काफ़ी ट्रिक्स, ट्रिकी टाइप के ऑप्शन मिलेंगे एग्जाम में, जैसे आपको दे देंगे कि खुद का एड्रेस राइट करोगे, आप स्कूल का एड्रेस राइट करोगे, आप कुछ भी राइट कर दोगे, ओके, और या फिर आप X Y Z examination hall write करोगे, ओके। तो यहाँ पर 3 या 4 टाइप के क्वेश्चन इससे रिलेटेड बन सकते हैं, ठीक। तो सबसे पहले हम इस टाइप के लेटर में क्या राइट करते हैं, सेंडर्स एड्रेस, यानी कि जो लिख रहा है उसका एड्रेस आता है। उसके बाद आपका एक लाइन स्पेस, एक ब्लैंक, अ, लाइन हम छोड़ते हैं और उसके बाद आप डेट मेंशन करते हो, ओके। अब यहाँ से भी क्वेश्चन बन जाता है कि डेट कहाँ पर रहेगी, कि बिलो द सेंडर्स एड्रेस या फिर अबव द रिसीवर्स डेजिग्नेशन या रिसीवर्स एड्रेस है उससे ऊपर रहेगी, यानी कि दोनों टाइप से। तो आपको ये पूछा जा सकता है कि what is the exact location of the date, हम डेट को एग्जैक्टली कहाँ पर लोकेट करते हैं, ठीक। तो यहाँ पर भी आपको कि बिलो द सेंडर्स एड्रेस इसके नीचे होता है और जो रिसीवर्स एड्रेस होता है उसके ऊपर होता है। क्लियर? तो ये आपको क्लियर होना चाहिए। उसके बाद एक और चीज़ भी यहाँ पे आता है कि डेट के फॉर्मेट को लेकर, क्योंकि डेट का करेक्ट फॉर्मेट कौन सा होता है तो आपको ये चूज़ करना पड़ सकता है। तो जैसे कई बार हम ऐसे लिख सकते हैं, जैसे आज की अगर हम डेट की बात करें नाइन ट्वेल्व आपका ट्वेंटी ट्वेंटी वन, एक तो ये फॉर्मेट हो गया, एक ये हो गया नाइन ट्वेल्व ट्वेंटी वन, ओके। तो ये जो दोनों ही फॉर्मेट है ये रॉन्ग फॉर्मेट है, क्योंकि ये फॉर्मल लेटर है, हम इस टाइप से डेट राइट नहीं करेंगे। यहाँ पे दो फॉर्मेट है जो आपके करेक्ट रहेंगे डेट को राइट करने के। एक तो आपने लिख दिया यहाँ पे दिसंबर, ओके, नाइन ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ये आपका करेक्ट फॉर्मेट रहेगा। दूसरा रहेगा नाइन्थ दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ओके, ये आपके करेक्ट फॉर्मेट रहेंगे। क्लियर? तो ये आपको ये फाइंड आउट करना है, इस टाइप का भी क्वेश्चन इनसे रिलेटेड बन सकता है, तो क्लियर, तो आप कर लोगे। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें इस फॉर्मेट की, तो उसमें आगे दिया होता है रिसीवर्स डेजिग्नेशन और एड्रेस। अब जो Letter to the Editor की ही बात करें सिर्फ, ओके, तो यहाँ पे जो डेजिग्नेशन होगा एडिटर के नाम लिखेंगे। तो एक ऑप्शन हो सकता है कि टू द एडिटर, क्या हो सकता है आपका टू द एडिटर, एक हो सकता है कि द एडिटर, क्लियर। तो इसमें आपका टू नहीं आएगा, करेक्ट जो फॉर्मेट है द एडिटर से हम स्टार्ट करेंगे तो ये डेजिग्नेशन सेम ही रहेगा किसी में भी, क्योंकि हम letter to the editor write करें तो वो द एडिटर ही रहेगा। क्लियर? मिस्टर एडिटर नहीं हो सकता, मिसेज एडिटर नहीं हो सकता, उसका नेम नहीं हो सकता, यहाँ पर डेजिग्नेशन ही हमें मेंशन करना है। तो यहाँ पे क्या रहेगा डेजिग्नेशन में, द एडिटर रहता है। उसके बाद नीचे रहेगा न्यूज़पेपर का नेम। न्यूज़पेपर का नेम है, जैसे हिंदुस्तान टाइम्स की बात करें या फिर हम नवभारत टाइम्स की बात करें या दैनिक भास्कर की बात करें, तो उससे पहले हमेशा द का यूज़ करेंगे, द दैनिक भास्कर। तो ऐसे भी ट्रिकी टाइप से क्वेश्चन आ सकते हैं कि what is the correct address of the receiver in the letter to the editor, तो ऑप्शन दिए जा सकते हैं हमें। तो उसमें अगर आपको छोटी छोटी चीज़ें भी ध्यान रखनी है कि वहाँ पे अगर द मेंशन नहीं है, इट मीन्स दैट वो नहीं है, हमें द वाले को यूज़ करना है, क्योंकि न्यूज़पेपर के नेम से पहले द को यूज़ किया जाता है और यहाँ पे द एडिटर रहेगा, टू द एडिटर नहीं रहेगा। क्लियर? तो ये चीज़ें हमें ध्यान रखना कि यहाँ पे नीचे अगर सिटी का नेम है वो कुछ भी हो सकता है, डजेंट मैटर, लेकिन द एडिटर और न्यूज़पेपर के नेम से पहले हमें द का यूज़ करना है। क्लियर? तो ये आपका रहेगा। इससे रिलेटेड और कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं? क्वेश्चन बन सकते हैं कि कहाँ पर होता है एग्जैक्टली Where we need to write the receiver's address, हम कहाँ पर राइट करते हैं? Below the date, okay, before the subject, date से नीचे और सब्जेक्ट से पहले हम राइट करते हैं। क्लियर? कहाँ, कौन से साइड में? ये आपका लेफ्ट साइड है, लेफ्ट साइड में अपर पार्ट में हम राइट करेंगे। ओके, टॉप कॉर्नर तो नहीं है लेकिन अपर साइड है ये, वहां पर हम राइट करेंगे। उसके बाद अगर नेक्स्ट बात की जाए, उसके बाद जो इस फॉर्मेट में रहेगा वो रहेगा आपका सब्जेक्ट। क्लियर? क्या रहेगा आपका? सब्जेक्ट रहेगा। अब सब्जेक्ट कहाँ रहेगा, कैसे रहेगा, कैसा होना चाहिए फॉर्मल लेटर में, इससे रिलेटेड भी आपके क्वेश्चंस बन सकते हैं। क्लियर? इससे रिलेटेड क्वेश्चंस बन सकते हैं कि सब्जेक्ट किस टाइप का होना चाहिए, it should be short, it should be to the point, it should be relevant, relevant होना चाहिए, शॉर्ट होना चाहिए, टू द पॉइंट होना चाहिए। ओके, एक तो ये बन सकता है। एक बन सकता है कि how we can write the subject, subject को कैसे राइट किया जा सकता है। It can be written in a capital letters, block letters या कैपिटल लेटर में लिख सकते हैं इसको, या फिर जो फर्स्ट लेटर है वो हमें कैपिटल में राइट करना है। तो अगर दोनों ऑप्शन मिलते हैं तो आपके दोनों ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे। अदरवाइज अगर कैपिटल लेटर में दिया गया तो हम कई बार लगे कि अच्छा हमने तो कभी राइट ही नहीं किया, कैपिटल लेटर में थोड़ी हो सकता है, हम रॉन्ग कर दें, ऐसा नहीं है। तो ये कैपिटल लेटर में हो सकता है। ओके, सी ए पी जैसे मैंने यहाँ पे लिखा, कैपिटल लेटर में हो सकता है, ब्लॉक लेटर भी इसी को बोलेंगे, उसमें हो सकता है, या फिर जैसे हम यहाँ पे सी ए पी ऐसे लिख दिया तो आपका फर्स्ट लेटर कैपिटल होगा। क्लियर? तो ये आपका हो जाएगा सब्जेक्ट। सब्जेक्ट कैसा होना चाहिए? शॉर्ट होना चाहिए, टू द पॉइंट होना चाहिए, क्लियर, और रिलेवेंट होना चाहिए, हमें लेंथ ही नहीं करना है। उसके बाद नेक्स्ट जो आपका रहेगा वो रहेगा आपका सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन क्या होता है? हाय हेलो। जब हम किसी से मिलते हैं हाय हेलो करते हैं ना, आप कैसे हो भाई साहब बोलते हैं ना, तो वही हाय हेलो है। अब यहाँ पर जो सैल्यूटेशन है वो पहली चीज़ की आपको ऑप्शन दिए जाएंगे इससे रिलेटेड क्वेश्चंस की salutation, what should be the correct option for the salutation in the format of a letter to the editor, तो आपको ऑप्शन दिए जाएंगे। तो इसमें रिस्पेक्टेड मैम सर हो सकता है, ओके, डियर सर मैम हो सकता है, डियर आपका डियर सर या फिर मैम हो सकता है। क्लियर? डियर सर मैम या मैडम हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, सर या मैडम अकेला हो सकता है। क्लियर? तो ये सब कुछ आपको हो सकते हैं। रिस्पेक्टेड मैम और सर हो सकता है, डियर सर और मैम हो सकता है, डियर सर मैडम हो सकता है पूरा, या फिर सर और मैम ऐसे हो सकता है, यानी कि ये तीनों आपके करेक्ट रहेंगे। क्लियर? तो ये आपको ध्यान रखना कि ये इसके अलावा अगर कुछ अलग कि हाय हेलो हेलो इस टाइप के वो इनफॉर्मल में आ जाते हैं। Clear? My loving, my dear, mister editor, mister editor अगर है तो वो भी यहाँ पर अलाउड नहीं है। क्लियर? जैसे अगर आप देखोगे तो कुछ जगह पे गूगल पे आपको मिल जाएगा कि नहीं ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसा नहीं है। यहाँ पे आपको फॉर्मल ही रहना है, ज़्यादा फ्रेंडली आपका कुछ भी राइट नहीं करोगे। क्लियर? उसके बाद नेक्स्ट आपका आ जाएगा टॉपिक, वो है बॉडी ऑफ द लेटर।
अब यहाँ पर क्वेश्चन जो मैं बता रहा हूँ कि आपके जो क्वेश्चंस रहेंगे, एक तो रहेंगे आपके फॉर्मेट को लेकर के, दूसरे टाइप के क्वेश्चंस रहेंगे बॉडी को लेकर के, यानी कि कंटेंट को लेकर के, दो ही टाइप के क्वेश्चन रहेंगे। तो फॉर्मेट को हम साथ साथ कवर करें, यहाँ पे बॉडी आ गई। अब बॉडी की बात करें तो बॉडी में कई सारे क्वेश्चंस बनेंगे। एक तो ये कि इसमें हम क्या राइट करेंगे, तो बॉडी में मेनली आपका पहला जो पार्ट रहेगा, सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देते हैं कि why we are writing the letter. Okay, why we are writing letter, जैसे जनरली आप राइट करते हो कि विद ड्यू रिस्पेक्ट। ओके, यहाँ पर आपको शुरुआत में आप क्या करेंगे कि I am writing this letter, किस लिए हम करें, इसमें हम लेटर को पहली चीज़ तो आपको किस लिए करें उससे पहले पता होना चाहिए कि ये लेटर लिखे क्यों जाते हैं। ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। ये जो लेटर लिखे जाते हैं तीन पर्पज़ होते हैं इसके लेटर के राइट करने के। एक तो ये होता है कि हम किसी भी न्यूज़ को किसी भी आर्टिकल पे कमेंट करने के लिए, कोई न्यूज़ आई, कोई आर्टिकल दिया गया, हमें अच्छा लगा, हमने लेटर लिख डाला Letter to The Editor को। दूसरा होता है किसी भी टॉपिक के ऊपर कंप्लेन करने के लिए, जैसे आपके इश्यूज चल रहे हैं आपके एरियाज में, आपकी कॉलोनी में, तो आपने वो लेटर लिख दिया। तीसरा जो होता है कि किसी भी सोशल इश्यूज के ऊपर अपने व्यूज़ को एक्सप्रेस करने के लिए। ओके, तीन रीज़न होते हैं, क्लियर। तो यहाँ पर जो फर्स्ट जो पार्ट होता है वो इंट्रोडक्शन का होता है कि why you are writing this letter, clear. उसके बाद जो सेकंड पार्ट होता है उसमें आप अपने मेन टॉपिक, मेन व्यूज़ है उसको एक्सप्रेस करते हो। और जो थर्ड आपका पार्ट होता है कंक्लूजन, कंक्लूजन जो पार्ट होता है उसमें आप समरी देते हो और प्लस एक तरीके से कि आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो वो यहाँ पर मेंशन करते हो। अब यहाँ पे देखिए छोटी छोटी चीज़ें मैं बता रहा हूँ, वो सारी इंपॉर्टेंट रहेगी कि इसमें फर्स्ट पार्ट में क्या होता है, बॉडी में क्या होता है। एक तो ये चीज़ की मेन पार्ट कौन सा होता है, वो बॉडी होता है, मेन पार्ट, क्योंकि जिस पर्पज से लिख रहे हो वो पर्पज तो यही बताएंगे ना हम सारा। दूसरा इसमें थ्री पार्ट्स होते हैं, introduction, in the introduction we introduce our topic, अपने टॉपिक को इंट्रोड्यूस करते हैं कि why we are writing the, writing this letter. उसके बाद कंटेंट में we explain our problem, our issues, our views in depth, thoroughly हम एक्सप्लेन करते हैं कंटेंट में। और जो कंक्लूजन होता है उसमें हम समराइज करते हैं उस टॉपिक को, and we also mention that what we are expecting, what to next, कि उसके बाद क्या होना चाहिए, क्या एक्सपेक्ट करें, वो हम यहाँ पर कंक्लूजन में लेकर के आते हैं। तो एक चीज़ तो ये रहेगी। दूसरी चीज़ ये कि बॉडी कितनी की लेंथ ही हो सकती है, तो उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन आ जाते हैं कि ये 125 टू कितनी 150 वर्ड्स में हो सकती है। ओके, जनरली जो आपका टेंथ ट्वेल्थ का फॉर्मेट दिया गया है ऑफिशियली जो CBSE की तरफ से दिया जाता है, तो उसमें 125 टू 150 वर्ड्स में हो सकती है। तो ये वर्ड लिमिट से रिलेटेड भी क्वेश्चन आ सकते हैं। उसके बाद एक क्वेश्चन ये भी हो सकता है कि क्या ये सिंगल फॉर्मेट, सिंगल स्टंजा में होने चाहिए, एक ही पैरा में या पैराग्राफ में होने चाहिए, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि एज पर द रिक्वायरमेंट, जितनी आपको रिक्वायरमेंट है उतने ही यहाँ पर आप स्टेंजा बना सकते हो। क्लियर? ओके, जनरली इसमें दो से तीन होते हैं। जनरली कितने होते हैं? दो से तीन होते हैं अगर जनरली ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए। अदरवाइज अगर पूछा जाए कितने होने चाहिए, depending on the requirement, requirement के ऊपर डिपेंड करेगा, जितनी रिक्वायरमेंट है उतनी हम स्टंजा यहाँ पर बना सकते हैं। क्लियर? तो ये होगा आपका सबसे इंपॉर्टेंट आप जो पार्ट होता है लेटर का वो बॉडी होता है, इसमें इंट्रोडक्शन होता है, कंटेंट होता है और लास्ट में आपका कंक्लूजन होता है। कंक्लूजन में हम क्या राइट करते हैं, व्हाट वी आर एक्सपेक्टिंग, हम क्या एक्सपेक्ट करें। इंट्रोडक्शन में हम इंट्रोड्यूस करते हैं। वर्ड लिमिट है वो 125 टू कितनी होती है, 150 होती है इसकी। ओके, तो ये सब कुछ यहाँ से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस बन सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें, इसके क्लोजिंग की बात करें, एंडिंग की बात करें या सब्सक्रिप्शन की इसकी बात करें, साइनिंग ऑफ की बात करें, यानी कि इसको सब्सक्रिप्शन बोल सकते हैं, साइनिंग ऑफ की बोल सकते हैं। तो यहाँ पर रहेगा कि इसमें हम क्या राइट करते हैं, दो ऑप्शन होते हैं, yours sincerely, yours truly. Generally yours truly लिखा जाता है, लेकिन योर सिंसियरली भी आप लिख सकते हो। क्लियर? अब यहाँ से भी क्वेश्चन बनेगा कि what should be the correct, what should be the correct subscription for the letter to the editor, क्या होनी चाहिए। तो इसमें योर्स ट्रूली, जैसे आपको ऑप्शन दे दिया गया योर ट्रूली, ओके, योर दे दिया, या फिर आपको दे दिया योर्स, ऐसे दे दिया। क्लियर? तो इसमें ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, योर्स, इसको ध्यान रखना है, थोड़ा सा ज़्यादा चांस है कि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके आ जाए, तो योर्स रहता हमेशा। दूसरा ये कि जो ट्रूली है इसकी स्पेलिंग को लेकर के आप यहाँ से तो इजी लगता है, जब एग्जाम में जाओगे दिमाग घूम जाता है क्योंकि प्रेशराइज होते हो। तो ट्रूली में जैसे आप ट्रू को लिखते हो टी आर यू ई, तो आप सोचते हो कि वहाँ भी ट्रूली है, तो उसको देखा और दिमाग घूम गया, आपको लगेगा यही करेक्ट है। तो ट्रूली की स्पेलिंग आप ठीक से देख लीजिए, और योर्स है वो ऐसे लिखा जाएगा। ओके, एंडिंग जो नोट है, साइनिंग ऑफ जो नोट है, जो आपका सब्सक्रिप्शन है वो यही है। क्लियर? यानी कि योर्स ट्रूली या फिर योर्स सिंसियरली, दोनों में से एक रहेगा ऑप्शन, इसी के अकॉर्डिंग आपको देखना है। उसके बाद क्या देना होता है, then you mention the sender's name, आपको मेंशन करना होता है। डेजिग्नेशन ऑप्शनल होती है, ओके, और आपके सिग्नेचर होते हैं, क्योंकि सिग्नेचर अगर दिए जाते हैं तो एक तरीके से ऑफिशियल हो जाता है लेटर, और जब आप Letter to the Editor को इनफॉर्मल नहीं है फॉर्मल लेटर लिख रहे हो तो सिग्नेचर तो होने चाहिए। तो ये प्रॉपर फॉर्मेट होता है और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं। इसके बाद भी आपके काफ़ी सारे क्वेश्चंस रहते होंगे कि क्या इसी टाइप के इतने ही क्वेश्चंस बनेंगे, क्योंकि आपको four to five marks, five marks का रहने वाला है, फाइव मार्क्स आपको दिला सकता है। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी मैंने बनाए हैं कुछ, तो चलिए उनको डिस्कस करते हैं ताकि ये कंसेप्ट आपका और क्लियर हो जाए। इसमें फर्स्ट जो आपका क्वेश्चन रहेगा, जैसे मैंने यहाँ पे दिया कि a formal letter should be dash to have the desired effect on the recipient. Okay, यानी कि जो रिसीव करने वाला है उसके ऊपर कैसा इफेक्ट डालने के लिए इस लेटर को कैसा होना चाहिए, फॉर्मल लेटर शुड बी कैसा होना चाहिए, to have the desired effect on that the receiver. जो रिसीवर है उसके ऊपर कैसा हम इफेक्ट डालना चाहते हैं। फर्स्ट इन प्रॉपर फॉर्मेट में होना चाहिए, ओके, यानी कि डिजायर्ड इफेक्ट अगर हमें डालना है तो उसके लिए कैसा होना चाहिए, एक तो प्रॉपर फॉर्मेट में होना चाहिए, दूसरा ग्रामेटिकली ये करेक्ट होना चाहिए, थर्ड ये रिलेवेंट होना चाहिए, and D all of this. कौन सा फीचर होना चाहिए इसमें, तो आपका करेक्ट जो आंसर है वो डी रहेगा, यानी ये प्रॉपर फॉर्मेट में होना चाहिए। अगर फॉर्मेट में नहीं है तो वो डिजायर्ड इफेक्ट नहीं डाल पाएंगे आप। दूसरे एक ही इसमें जो ग्रामर की मिस्टेक्स है वो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, ओके, और रिलेवेंट होना चाहिए। जिस टॉपिक की बात करें भाई उसी की बात करनी होती है, क्योंकि ये फॉर्मल लेटर आपका क्लियर, तो डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद सेकंड जो आपका क्वेश्चन रहेगा इसी पर बेस्ड, सेकंड क्वेश्चन है how to end the main body of a formal letter. Formal letter की जो मेन बॉडी है उसकी एंडिंग कैसे होती है। फर्स्ट ऑप्शन दिए गए by telling the recipient what he should be doing next. जो जो रिसीव कर रहा है, जिसको हमने लेटर लिखा है, जैसे Letter to the Editor है, कि उसको हम ये बताते हैं कि क्या करना चाहिए, ओके। नेक्स्ट है बाय शोइंग लव, कि लास्ट में कहें कि okay bye bye love you, ऐसा बोले। सी दिया गया बाय डिस्कसिंग वेदर, लास्ट में हम हालचाल पूछते हैं भाई मौसम कैसा, बारिश वगैरह हुई कि नहीं हुई। एंड डी दिया गया नन। तो इसमें करेक्ट जो आपका आंसर है वो ए हो जाएगा। कि इसमें हम क्या करते हैं कि हम मेंशन करते हैं कि what he should be doing next, उसमें एक तरीके से हम क्या एक्सपेक्ट करें वो मेंशन करते हैं लास्ट में। जैसे अभी ऊपर डिस्कस किया था ना हमने कि थ्री पार्ट्स होंगे, आपका पहला इंट्रोडक्शन रहेगा, दूसरा आपका कंटेंट रहेगा, तीसरा आपका कंक्लूजन रहेगा। तो कंक्लूजन में हम लास्ट में मेंशन करते हैं कि हम क्या एक्सपेक्ट करें, क्लियर। तो वो आपका एंडिंग पार्ट रहता है मेन बॉडी का। Now let's move to the next one. Next आपका क्वेश्चन है third one, what would you write in the opening part of a formal letter. ये देखिए, ये क्वेश्चंस की जो लैंग्वेज है उसको समझ दिए, इसी टाइप की लैंग्वेज रहेगी और ज़्यादा चांसेस है कि इन्हीं में से क्वेश्चंस आपके रह जाएंगे, क्योंकि इससे ज़्यादा क्वेश्चंस ही नहीं बन रहे। तो इसमें कि what would you write in the opening part of a formal letter, formal letter के ओपनिंग पार्ट में आप क्या लिखोगे। आस्किंग अबाउट हेल्थ, हेल्थ का पूछेंगे भाई साहब तबीयत वगैरह ठीक है या नहीं है, कोरोना से बचे हो या नहीं बचे हो। आस्किंग अबाउट फैमिलीज के बारे में पूछेंगे, अच्छा छोटू कौन सी क्लास में हो गया है। थर्ड दिया गया इन्फॉर्मिंग अबाउट पर्पज और right of writing the letter, किसमें हम पर्पज बताएंगे कि इस राइटिंग, इस लेटर को आप क्यों राइट कर रहे हो। एंड डी नन। तो इसमें करेक्ट जो आपका आंसर है वो इसमें हो जाएगा सी। कि इसमें जो बॉडी की पार्ट की बात करें कि जब बॉडी में सबसे पहले लिखते हैं तो वो क्या होता है आपका इंट्रोडक्शन रहेगा। यहाँ पे इंट्रोडक्शन में हम क्या बताते हैं कि हम क्यों लेटर को राइट करें, क्लियर। तो ये आपका पहला पार्ट रहेगा जब हम फॉर्मल लेटर को राइट करेंगे उसकी मेन बॉडी में। उसके बाद नेक्स्ट रहेगा आपका फोर्थ जो क्वेश्चन दिया गया, फोर्थ क्वेश्चन है, the key point of a formal letter is written in which part of a formal letter. Formal letter का जो की पॉइंट है, मेन पॉइंट है, वो हम फॉर्मल लेटर के किस पार्ट में राइट करेंगे। ओके, ये क्वेश्चन आपका बन गया। तो इसमें ऑप्शन दिए गए, हम इंट्रो में राइट करेंगे, सेकंड है हम हेडिंग में राइट करेंगे, सी हम सब्जेक्ट में राइट करेंगे, डी हम बॉडी में राइट करेंगे। तो इसमें करेक्ट जो आपका आंसर है वो डी रहेगा, हम बॉडी में राइट करते हैं। मेन पार्ट तो वही होता है ना, हम इंट्रोडक्शन देते हैं उस टॉपिक का, कंटेंट जो हमारा होता है अपने व्यूज़ है वो एक्सप्रेस करते हैं और उसके बाद उसको समराइज करते हैं। तो बॉडी है वो फॉर्मल लेटर का की पार्ट होता है, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है जिसमें हम उस इश्यूज़ को, उस व्यूज़ को शेयर करते हैं। क्लियर? तो डी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। Now let's move to the next one. Fifth आपका क्वेश्चन है, which of the following are the features of a formal features of a letter to the editor. किनमें से क्या है जो Letter to the Editor का फीचर होता है? फर्स्ट ऑप्शन दिए गए स्टिक टू टू द पॉइंट, कि हमें टू द पॉइंट रहना होता है। सेकंड है फॉर्मल लैंग्वेज में रहना होता है। सी रिलेवेंट कंटेंट होना चाहिए, उसी टॉपिक से रिलेटेड होना चाहिए। डी ऑल दीज. तो इसमें करेक्ट जो आपका आंसर है वो डी रहेगा, ऑल दीज, कि ये सभी कुछ होता है जब हम letter to the editor write करते हैं। यानी कि हमारी लैंग्वेज फॉर्मल होती है, हम टू द पॉइंट ही राइट करते हैं, इधर उधर की बातें नहीं करते हैं, और उसमें रिलेवेंट कंटेंट होता है, जिस टॉपिक की बात करें भाई उसी टॉपिक पर हम लगे रहते हैं, यानी कि उससे अलावा हमें कुछ नहीं लिखना होता। ओके, तो डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Now let's move to the next one. Next आपका सिक्स्थ क्वेश्चन दिया गया, what should be written if sender's address is not given in the question of letter to the editor. कि क्या किया जाए अगर सेंडर्स एड्रेस है जो क्वेश्चन दिया गया हमें Letter to the Editor में उसमें दिया ही ना गया हो तो हम क्या करेंगे। ओके, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऊपर ही मैंने बताया था कि ऑप्शन दिए गए कि एनी एड्रेस you know, हम क्या राइट करेंगे, कोई भी एड्रेस जो जानते हैं हम, इसका जानते हैं, उसका जानते हैं, फ्रेंड का जानते हैं, वो लिख देंगे। ओके, कुछ भी लिख देंगे। बी दिया गया X Y Z examination hall write करेंगे हम यहाँ पर सेंडर्स के एड्रेस की जगह। सी दिया गया address of the school, school का एड्रेस राइट कर देंगे, स्कूल में पढ़ रहे हैं वही एड्रेस दे देंगे। D your own home address, हम खुद के घर का एड्रेस दे देंगे। तो इसमें करेक्ट जो आपका आंसर रहेगा वो रहेगा बी। अगर सेंडर्स एड्रेस नहीं दिया गया तो हम क्या करेंगे, हम X Y Z examination hall write करते हैं। क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है सेवंथ, सेवंथ क्वेश्चन दिया गया, what is the correct way to write the subscription in a formal letter. Formal letter में सब्सक्रिप्शन को अगर हमें राइट करना है तो उसको राइट करने का करेक्ट वे कौन सा होता है। सब्सक्रिप्शन बताए ना, एंडिंग नोट जो होती है, साइनिंग ऑफ हम कैसे करते हैं, तो ऑप्शन है उसको लिखेंगे हम योर्स ट्रूली, योर ट्रूली लिखेंगे, यू ट्रूली लिखेंगे, नन ऑफ द अबव, इनमें से कोई भी सही नहीं है। तो इसमें करेक्ट जो आपका आंसर रहेगा वो रहेगा आपका ए, योर्स ट्रूली लिखेंगे। तो इस चीज़ को ध्यान रखना है, योर्स एक साथ होता है, अपोस्ट्रोफी नहीं लगेगी। ओके, और ट्रूली की स्पेलिंग को भी आप ध्यान कर लीजिएगा। ओके, तो ये आपका करेक्ट ऑप्शन रह हो जाएगा ए। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन नंबर एट में दिया गया कि what is written on the top of editor's letter on the left side, यानी कि जो Letter to the Editor है उसके लेफ्ट साइड में ये आपका लेटर हो गया। ओके, उसके लेफ्ट साइड में टॉप में यहाँ पे क्या मेंशन होता है, ये इन्होंने यहाँ पर पूछा है। फर्स्ट है सैल्यूटेशन मेंशन करेंगे सबसे पहले, सेकंड है योर्स ट्रूली लिखा होता है, थर्ड ऑप्शन दिया गया C subject and D sender's address. तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं यहाँ से, टॉप जो आपका लेफ्ट कॉर्नर होता है वहाँ पे लिखते हैं हम सेंडर्स एड्रेस, जो सेंड कर रहा है, जो लिखने वाला है उसका एड्रेस यहाँ पर लिखते हैं। तो डी आपका करेक्ट आंसर रहेगा यहाँ पर। Now let's move to the ninth question. Next one, ninth आपका क्वेश्चन दिया गया, which of these is the right format of writing the date in all the formal letters. चाहे वो Letter to the Editor हो या अदर जो फॉर्मल लेटर हो, वहां पर हम डेट को कैसे मेंशन करेंगे, करेक्ट फॉर्मेट कौन सा है। फर्स्ट ऑप्शन दिए गए कि ऐसे हम लिखेंगे twenty one eleven twenty one, ऐसे लिखेंगे twenty one eleven twenty one, ऐसे लिखेंगे नवंबर twenty one twenty twenty one, none. तो इसमें करेक्ट जो आपका आंसर है वो सी रहेगा, नवंबर ट्वेंटी वन ट्वेंटी वन, या फिर आप ऐसे लिख सकते हो ट्वेंटी वन नवंबर आपने लिखा twenty first, okay twenty first November twenty twenty one. ये फॉर्मेट भी आपका करेक्ट होता है और ये फॉर्मेट भी आपका करेक्ट होता है। तो सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि इसमें ये जो फॉर्मेट दिए गए हैं ये बिल्कुल भी सही नहीं होते। Now let's move to the tenth question. Next दिया गया, नेक्स्ट आपका टेंथ क्वेश्चन है, the subject of Letter to Editor should be. जो सब्जेक्ट हम मेंशन करते हैं वो Letter to the Editor में वो कैसा होना चाहिए। It should be long, it should be irrelevant, it should be brief and relevant, D none. तो इसमें करेक्ट जो आपका आंसर रहेगा वो सी रहेगा। It should be brief, brief होना चाहिए, रिलेवेंट होना चाहिए, टू द पॉइंट होना चाहिए। ओके, सी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। Now let's move to the eleventh question. Eleventh हमारा क्वेश्चन रहेगा, which of these is the most suitable salutation of a Letter to the Editor. Letter to the Editor में जो सैल्यूटेशन होता है, अभिवादन होता है ना, ग्रीटिंग्स होती है एक तरीके से, जैसे मैंने बताया कि हम किसी से मिलते हैं तो हाय हेलो करते हैं, करते हैं ना, तो ऐसे ही जो हाय हेलो यहाँ पर हम लिखते हैं तो Letter to the Editor में प्रॉपर फॉर्मेट क्या होता है उसका। फर्स्ट है डियर सर मैडम लिखेंगे, मिस्टर सर मिसेज मैडम लिखेंगे, मिस्टर एडिटर मिसेज एडिटर लिख देंगे, नन। ओके, अब इसमें करेक्ट जो आपका ऑप्शन रहेगा वो ए रहेगा, dear sir dear madam, सर मैडम भी लिख सकते हैं, रिस्पेक्टेड सर मैम या मैडम लिख सकते हैं। ओके, तो ये रहेगा, ये भी नहीं हो सकता और ये भी नहीं हो सकता। क्लियर, तो ए आपका करेक्ट आंसर रहेगा। Now let's move to the next one. Next आपका क्वेश्चन है twelfth, which of the following statement is incorrect about the letter to the editor. किनमें से कौन सी स्टेटमेंट है जो Letter to the Editor के बारे में इनकरेक्ट है? फर्स्ट ऑप्शन है must be in formal language, ये फॉर्मल लैंग्वेज में होना चाहिए, सही बात है, होना चाहिए। Must be complete in all respect, ये कंप्लीट होना चाहिए हर रिस्पेक्ट से, जो भी प्रॉपर फॉर्मेट है उसको हमें फॉलो करना है। मस्ट बी रिलेवेंट इंफॉर्मेशन ही इसमें होनी चाहिए। D must be informal, informal नहीं होना चाहिए क्योंकि ये फॉर्मल लेटर होते हैं। ओके, तो डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि ये Letter to the Editor के बारे में इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। Now let's move to the next one. Next आपका थर्टींथ क्वेश्चन है, what is the motive of writing a letter to the editor. बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि पर्पज से रिलेटेड एक ही क्वेश्चन आपका बनेगा कि ये हम राइट क्यों करते हैं Letter to the Editor, यानी इसका मोटिव या इसका पर्पज क्या होता है। फर्स्ट है to ask him to take action. Okay, कि हम क्या करते हैं कि एक्शन के लिए उसे बोलते हैं। टू ऑर्डर हिम, उसको ऑर्डर देते हैं कि भाई ये ये करना आपको। ओके, सी दिया गया to request him to give some space to your views in your column, कि उसमें हम एडिटर को ये रिक्वेस्ट करते हैं कि थोड़ा सा स्पेस दे दे। जो कॉलम दिया होता है ना, जहाँ पे Letter to the Editor का एक कॉलम होता है न्यूज़पेपर में, आप देखिएगा, फाइंड आउट कीजिएगा, तो वहाँ पर थोड़ा सा स्पेस दे दे आपके लेटर को भी। और डी दिया गया नन। तो इसमें जो मोटिव होता है Letter to the Editor में, हम पहली चीज़ जो रिक्वेस्ट करते हैं वो इसी चीज़ की रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें थोड़ी सी जगह दे दो भाई, मेरे वाले व्यूज़ भी वहाँ पब्लिश कर दो, छाप दो। ओके, तो सी आपका करेक्ट आंसर रहेगा कि ये मोटिव होता है जिसमें हम एडिटर से रिक्वेस्ट करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन दिया गया फोर्टीन्थ, फोर्टीन्थ क्वेश्चन है which of the following is not a part of the letter to the editor, कि Letter to the Editor में इनमें से क्या है जो उसका पार्ट नहीं होता। फर्स्ट ऑप्शन है डेट, सेकंड ऑप्शन है सब्जेक्ट, थर्ड ऑप्शन है सैल्यूटेशन, फोर्थ ऑप्शन है फोटो। फोटो इसमें नहीं होती। ओके, इसमें डेट होती है, सब्जेक्ट होता है, सैल्यूटेशन होता है, फोटो सेंड करने की कोई नीड नहीं होती। Now let's move to the next one, fifteenth आपका क्वेश्चन। फिफ्टींथ क्वेश्चन है what is receiver's address written, where is, not the what is, where is receiver's address written. Receiver का एड्रेस है वो कहाँ पर हमें मेंशन करना होता है। On the top of the letter, top of the letter में क्या होता है, टॉप ऑफ द लेटर जो होता है और उसमें लेफ्ट साइड जो कॉर्नर होता है वहां पे तो किसका एड्रेस होता है, सेंडर्स का एड्रेस होता है। सेकंड दिया गया just below the date, date के बिल्कुल नीचे, just above the date, date के बिल्कुल ऊपर, जस्ट आफ्टर सैल्यूटेशन, सैल्यूटेशन के बाद में। तो इसमें करेक्ट जो आपका आंसर रहेगा वो बी रहेगा, जस्ट बिलो द डेट।
डेट के बिल्कुल नीचे लिखते हैं ना, सबसे पहले आपका सेंडर्स का एड्रेस होता है, उसके बाद डेट होती है, डेट के बाद रिसीवर का एड्रेस हम मेंशन करते हैं। क्लियर? तो बी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। Now let's move to the next one. Sixteenth आपका क्वेश्चन दिया गया। सिक्सटीन्थ क्वेश्चन है, why do we write a letter to the editor. Letter to the editor को क्यों राइट करते हैं? अब ऊपर दिया गया था एक मोटिव था कि उसमें मेन चीज़ हम क्या रिक्वेस्ट करते हैं, यहाँ पे है कि उसके क्या क्या और पर्पज हो सकते हैं यहाँ पर। ओके, क्या क्या पर्पज होते हैं। फर्स्ट है to comment on the news और आर्टिकल हमें अच्छा लगा उस पर कमेंट करना कि भाई मज़ा आ गया, तो उसके लिए हम राइट करते हैं। सेकंड टू कंप्लेन, कंप्लेन करनी है गली में, आपके मोहल्ले में कहीं पे कोई इश्यूज आ रहे हैं, बस उसकी कंप्लेन करनी है, स्ट्रे डॉग्स को लेकर के कंप्लेन करनी है, ओके लाइक दैट। उसके बाद सी है to express views on social issues. Social issues है जैसे पॉल्यूशन है, कोविड है, ओके ओमिक्रॉन है, किसी भी इश्यूज के ऊपर आपको अपने व्यूज़ एक्सप्रेस करने हैं तो उसलिए भी हम राइट कर देते हैं। D all of the above, इसमें करेक्ट जो आपका आंसर है वो डी हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव। इन सभी पर्पज से हम letter to the editor write करते हैं। क्लियर? उसके बाद नेक्स्ट आपका क्वेश्चन दिया गया सेवनटीन्थ। सेवनटीन्थ जो क्वेश्चन दिया गया, what is the word limit of a letter to the editor. जो Letter to the Editor होता है उसकी वर्ड लिमिट क्या होती है ये हमें बताना है। ओके, ऑप्शन दिए गए फर्स्ट 400, सेकंड है 600, थर्ड है आपका 1000 और डी दिया गया 125 टू यहाँ पे 150 होना चाहिए, 125 टू 150। तो आपका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा जब ये 150 कर दोगे। ओके, 300 कहीं से टाइप कर दिया, 155, 125 टू 150 वर्ड्स, ये इसकी वर्ड लिमिट होती है। क्लियर? तो ये आप करोगे तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये थे काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो MCQs क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो इसी टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में रहेंगे एंड आई होप दैट ये कंसेप्ट आपका बिल्कुल अच्छे से मस्त तरीके से तैयार हो गया होगा। क्वेश्चंस आएंगे, रीड करना और इससे रिलेटेड इनसे बाहर कोई क्वेश्चन हो ही नहीं सकता क्योंकि हमने प्रॉपर फॉर्मेट डिस्कस कर लिया तो फॉर्मेट से रिलेटेड ही आपके क्वेश्चंस रहेंगे। ओके, इसके साथ साथ आपका जो इंग्लिश का एग्जाम है उसमें एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है अनसीन पैसेज। हालांकि ये वीडियोस जो मैं आपको लिंक देने वाला हूँ ऊपर आई टैब के ऊपर, आई बटन के ऊपर लिंक मिल जाएगा। तो ये जो वीडियो है मैंने बहुत पहले शेयर किया था आपके साथ, इस बार फॉर्मेट थोड़ा सा अलग है लेकिन इसमें कुछ ट्रिक्स कुछ टिप्स की बात की थी कि इस टाइप के जो अनसीन पैसेज होते हैं उनको सॉल्व कैसे किया जाता है, उसकी शॉर्टकट ट्रिक्स या टिप्स क्या होती है कि कैसे हम मिनिमम टाइम में इसको सॉल्व कर पाएँ। तो इस वीडियो को भी देखिएगा, ये भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। आज के लिए बस इतने। Thank you, bye bye, have a nice day.